हेलो फ्रेंड्स, मैं सत्यजीत गायकवाड़ एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ। आज हम सीखने वाले हैं similarity, जिसमें आज हमारा टॉपिक है basic proportionality theorem and angle bisector theorem. Similarity की ये पार्ट सेकंड है। अगर आपने पार्ट फर्स्ट वाली वीडियो नहीं देखी तो जल्दी से जाकर उसे देख लीजिए, उसके बाद ये वाली वीडियो समझ में आपको, समझने में आपको आसानी हो जाएगी। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं, India's first social e learning platform noonacademy is here for you. Noonacademy क्या है? noonacademy, noonacademy जहां पर आपको मिलने वाली है क्लास 9 से लेकर क्लास 12 तक की पूरी की पूरी फ्री क्लासेस। जी हाँ, daily free live classes till exam are done, free notes at the end of class, आपको फ्री नोट्स मिलने वाली है, एमसीक्यू प्रिपरेटरी सेशंस भी आपके होने वाले हैं, एम एच सी टी और नीट की गाइडेंस भी आपको वहाँ पर मिलने वाली है, अनलिमिटेड doubt clearing sessions, ये पूरी की पूरी बातें आपको मिलने वाली है बिल्कुल ही फ्री। तो जल्दी से जाइए और डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से noonacademy ऐप डाउनलोड कीजिए और फ्री क्लासेस का मजा लीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम देखने वाले हैं आज basic proportionality theorem. Basic proportionality theorem क्या होता है और किससे रिलेटेड होता है? सबसे पहली बात तो basic proportionality theorem जो है वो एक ट्रायंगल से रिलेटेड है। एक ट्रायंगल में हम basic proportionality theorem use कर सकते हैं। क्या है basic proportionality theorem? क्या है basic proportionality theorem? देखिए थ्योरम क्या है, if a line parallel to a side of a triangle, line क्या होना चाहिए? पैरेलल होना चाहिए। Line parallel to side of a triangle. एक जो लाइन है जो कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखाई गई है, लाइन एल जो पैरेलल है इस साइड को, साइड बीसी के लिए, बीसी से पैरेलल है, and intersect the remaining sides in two distinct points, और इस लाइन ने दूसरी दोनों साइड्स को इंटरसेक्ट किया हुआ है इन दोनों पॉइंट्स में, इन दोनों पॉइंट्स में इंटरसेक्ट किया हुआ है। ये तो हुई हमारी condition, given part. Then to prove वाला पार्ट क्या होगा, the line divides the side in the same proportion. Then line जो है वो क्या करने वाली है, डिवाइड करने वाली है इन दोनों साइड्स को, side A B and side A C को, इन सेम प्रोपोर्शन। प्रोपोर्शन मतलब ये वाला जो पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है, इन दोनों का रेशो, ये दो पार्ट के रेशो के इक्वल होना चाहिए। ऐसा है ये थ्योरम हमें बताता है, यानी कि ऐसा थ्योरम हमें ये प्रूव करना है। तो थ्योरम को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरम है और एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा पूछने, पूछने जाने वाला थ्योरम है। 3 मार्क्स के लिए आपको ये एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ध्यान में दीजिए, ज-, जितने स्टेप्स मैं आपको बता दूं उतने स्टेप में आपको ये थ्योरम कंप्लीट करना है और उतने ही स्टेप्स आपको ध्यान में रखना है। कोई ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जितनी शॉर्टकट ट्रिक्स मैं आपको बताता हूँ उतनी ट्रिक्स आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। पहले तो हमें लिखना है गिवन पार्ट, थ्योरम का गिवन पार्ट। तो गिवन पार्ट क्या है? गिवन पार्ट ये है कि यहाँ पर हमें जो जो दिया गया है इफ के बाद, जो ये देखिए यहाँ पर ये वाला होता है हमारा given part. A line is parallel to a side of a triangle. Triangle है, कौन सा ट्रायंगल है? ट्रायंगल एबीसी है, यानी कि इन ट्रायंगल एबीसी क्या दिया गया है? In triangle ABC line is parallel, कौन सी line? Line L, line L is parallel to side B C. Okay, इतना दिया गया है। और intersect the remaining two sides in two distinct points, point P and Q में इंटरसेक्ट हो गए, मतलब A dash P dash B and A dash Q dash C, ये भी लिख के लेना है। A dash P dash B also A dash Q dash C. तो ये दोनों पार्ट हमने लिख के लिए, ये हुआ गिवन पार्ट, इससे ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई नहीं है। देन, देन क्या आगे होता है हमारा टू प्रूव का पार्ट। टू प्रूव क्या है, प्रूव क्या करना है, प्रूव क्या करना है कि यहाँ पर देखिए the line divides the side in same proportion. Proportion यानी कि इन दोनों पार्ट्स का रेशियो, कौन सा part, A P upon P B, इसका रेशियो जो है वो A Q upon Q C के बराबर होगा, A Q upon Q C. ये होना चाहिए हमारा फाइनल आंसर, ये आना चाहिए। ये हुआ हमारा टू प्रूव। उसके बाद यहाँ पे हमें करना है एक कंस्ट्रक्शन। क्या करना है, कंस्ट्रक्शन करना है। कंस्ट्रक्शन क्या है, कंस्ट्रक्शन है हमें ज्वाइन करना है P C and B Q. यहाँ पर शो किया गया, देखिए ये P C and B Q यहाँ पर शो किया। ज्वाइन क्या करना है, ज्वाइन करना, ये पहले से दिया गया नहीं होता है, ज्वाइन करना है हमें, join P C and B Q. तो ये तो हो गया हमारा given to prove and construction का पार्ट। उससे आगे हमें क्या करना है, प्रूव करना है। क्या करना है, प्रूफ, प्रूफ लिखना है कि कैसे हमें प्रूव करना है। तो देखिए वहाँ पर मैं आपको दो स्टेप्स पहले बता दूँ, उससे आगे का आप खुद ब खुद कर सकते हो। तो पहली तो स्टेप ये है कि यहाँ पर ये वाला एक ट्रायंगल और ये वाला एक ट्रायंगल कंसिडर करना है जो लेफ्ट साइड में है, ये दोनों ट्रायंगल कंसिडर करने हैं, triangle A P Q, in triangle A P Q and triangle B P Q. तो सीधे सीधे आपको दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज के रेशियो लेने हैं, area of triangle A P Q upon area of triangle B P Q. और सीधी सीधी बात, दोनों ट्रायंगल्स जो है उनके रेशियो, ये ये जो पहला वाला ratio A P upon P B इसके इक्वल लिखना है, A P upon P B, A P upon P B. Okay, तो ये हुआ हमारा इक्वेशन फर्स्ट। और इसे हम रीजन क्या देंगे, triangles with equal height, triangles with equal height. Okay, तो कुछ इस तरीके से। तो ये तो हो गया हमारा पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट हम लेंगे सिमिलरली, सिमिलरली ये वाला ट्रायंगल कैंसिल करके इधर एक ट्रायंगल जो है ये वाला ट्रायंगल ये कंसिडर करेंगे, मतलब ए पी क्यू सेम रहेगा, area of triangle A P Q, area of triangle A P Q upon दूसरा जो ट्रायंगल है नीचे है सी पी क्यू है, बी पी क्यू की जगह पे क्या लेना है C P Q, area of triangle C P Q is equal to ये ये ratio A Q upon Q C, ये वाला A Q upon Q C. Similarly लिखने के बाद रीजन लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इक्वेशन नंबर टू देंगे। तो इक्वेशन नंबर वन एंड टू में आप देखिए कि राइट हैंड साइड जो है A P upon P B is A Q upon Q C, ये दोनों हमें इक्वल शो करना है। क्या करना है, ये दोनों जो पार्ट्स है, ये दोनों जो साइड्स है, राइट हैंड साइड जो है दोनों इक्वेशन की, वो हमें इक्वल शो करना है, तब जाकर हमारा ये थ्योरम प्रूव होगा। अगर राइट हैंड साइड हमें प्रूव करना है, इक्वल शो करना है, तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होना जरूरी है। लेफ्ट हैंड साइड में क्या इक्वल है देखिए, न्यूमरेटर तो सेम ही है, A P Q A P Q, सिर्फ डिनोमिनेटर इक्वल दिखाना जरूरी है, वो दिखाएंगे यहाँ पर। Area of triangle B P Q is equal to area of triangle C P Q, area of triangle C P Q. अब यहाँ पर एक बात ध्यान में देना जरूरी है, इक्वेशन नंबर थ्री, कि एरिया इक्वल कब होता है। एरिया इक्वल शो किया यहाँ पर, एरिया इक्वल कब होता है, एरिया इक्वल होता है जब बेस और हाइट इक्वल होती है। ट्रायंगल्स विथ क्या है, triangles with equal base and height, दोनों की बेस और हाइट क्या है, इक्वल है। ओके, तो कुछ इस तरीके से ये लिखना है। अब देखिए आप यहाँ पर देखिए A P Q A P Q तो सेम है, न्यूमरेटर सेम है, और डिनोमिनेटर भी हमने क्या किया यहाँ पर इक्वेशन थ्री में इक्वल बताया गया है। तो इक्वेशन वन टू और थ्री से हम left hand side equal show कर सकते हैं, यानी कि area of triangle A P Q, area of triangle A P Q upon area of triangle B P Q, ये वाली लेफ्ट हैंड साइड दूसरे इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड से इक्वल हो जाएगी। Area of triangle A P Q upon area of triangle C P Q, ये इक्वल हो गए। तो ये दोनों लेफ्ट हैंड साइड इक्वल होने के बाद इसका रीजन क्या देंगे, इसको पहले तो इक्वेशन नंबर फोर देंगे, इक्वेशन नंबर फोर, ओके। तो उसके बाद इसको रीजन देंगे from equation one two and three. बस यहाँ तक आपको ध्यान में रखना था, यहाँ तक आपको ध्यान में रखना है। लेफ्ट हैंड साइड इक्वल शो की गई है यहाँ पर, लेफ्ट हैंड साइड इक्वल हो गई तो already right hand side equal क्या आ जाएगी, मतलब therefore A P upon P B is equal to A Q upon Q C. Equation three drop करके बाकी के इक्वेशन लगा दो यहाँ पर, from equation one two, from one two and four. Okay, तो कुछ इस तरीके से हमें ये वाला आंसर फाइंड आउट करना था, जो कि हमने फाइंड आउट कर लिया, शो कर दिया। तो ये वाला थ्योरम हमारा यहाँ पर प्रूव हो गया, तो हेंस प्रूव्ड, हेंस प्रूव्ड। तो कुछ इस तरीके से आपको ये थ्योरम सॉल्व करना है, प्रूव करना है। कोई भी ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे जैसे मैंने बताया गया है वैसे आपको प्रूव करना है। अगर आप फिर भी आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं और मैं फिर से एक बार आपको इसे सिंपल भाषा में समझाने का कोशिश करूंगा। तो चलिए इसके ऊपर एक एग्जाम्पल देख लेंगे। एग्जाम्पल कुछ इस तरीके से है, देखिए एक ट्रायंगल दिया गया है, ट्रायंगल ए बी सी, कुछ इस तरीके से डायग्राम है। In triangle A B C D E is parallel to B C. जो डी ई है देखिए यहाँ पर डी ई क्या है, पैरेलल है इस साइड को, ये बी सी को पैरेलल है। तो ये दोनों पैरेलल होने की वजह से हम यहाँ पर बी पी टी यूज़ कर सकते हैं। तो क्या क्या दिया गया है, डी बी दिया गया है 5.4, डी बी क्या है 5.4। उसके बाद ए डी कितना है 1.8, ए डी कितना है 1.8, ई सी कितना है 7.2, ई सी कितना है 7.2, एंड ए ई क्या है मालूम नहीं है, ए ई फाइंड आउट करना है तो क्वेश्चन मार्क। तो हम क्या करेंगे, पहले तो दी गई इन्फॉर्मेशन लिख लेंगे। क्या करना है, in triangle, in triangle A B C क्या दिया गया है, दिया गया है कि D E is parallel to B C and therefore we can use basic proportionality theorem. Therefore by using क्या करना है, बेसिक प्रोपोर्शनल, शॉर्ट में लिखेंगे बीपीटी। क्या है, बीपीटी, बाय यूजिंग बीपीटी यानी कि basic proportionality theorem. तो basic proportionality theorem में क्या होता है, जब एक लाइन जो यहाँ पर डीई दी गई है एक साइड से पैरेलल होती है तो दूसरी दोनों साइड को इक्वल रेशियो में डिवाइड करती है। इक्वल रेशियो में यानी एडी अपॉन डीबी ये वाला रेशियो, एई अपॉन ई सी ये वाला रेशियो, दोनों एडी अपॉन डीबी ये वाला रेशियो किससे इक्वल होगा, is equal to AE upon EC. Okay, तो समझो यहाँ पर एडी की वैल्यू कितनी है 1.8 अपॉन डीबी की वैल्यू है 5.4 is equal to AE find out करना है, एज इट इज रख देंगे, अपॉन ईसी कितना है 7.2। तो यहाँ पर हम देखेंगे 1 पॉइंट, रफ में शो करेंगे, रफ में फाइंड आउट करेंगे, 1.8 अपॉन 5.4 जो है ये कुछ इस तरीके से हम लिख सकते हैं 18 अपॉन 54, वो पॉइंट निकाल दे सकते हैं हम। तो इक्विवेलेंट रेशियो है ना, तो 18 वन ज़ा 18, 18 थ्री ज़ा 54, ये तो हमें मालूम है। मतलब इसका आंसर क्या मिला हमें, 1 upon three is equal to right hand side में क्या है ए ई अपॉन 7.2। अब क्या करना है, अब क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करना है, 1 into seven point two that is seven point two itself is equal to A E multiplied by 3, मतलब क्यों, या फिर 3 मल्टीप्लाइड बाय ए ई। तो ए ई तो फाइंड आउट करना है, एज इट इज रख देंगे, मल्टीप्लाई 3 जो है वहाँ यहाँ पर क्या होगा, डिवाइड होगा, 7.2 डिवाइडेड बाय 3। ओके, तो इनकी डिवीजन हम परफॉर्म करेंगे कुछ यहाँ पर 7.2 इज डिवाइडेड बाय 3, 3 टू ज़ा 6, बचा कितना 1, पॉइंट जो है ऊपर ले लेंगे, 2 नीचे ले लेंगे, 3 फोर ज़ा 12, कितना आया आंसर 2.4। क्या है वैल्यू ऑफ ए ई 2.4। आंसर क्या मिला हमें, आंसर मिला A E is equal to A E is equal to 2.4 centimetres. Okay, तो कुछ इस तरीके से ये वाली वैल्यू हमें फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए इसी तरीके से क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं एग्जाम में।
On the basic proportionality theorem. Basic proportionality theorem जो है तीन वैल्यूज दी गई होती है, चौथी वैल्यू फाइंड आउट करना है। कुछ इस तरीके से ये वाले स्टेप्स आपको ध्यान में रखना है। तो आई होप ये वाला एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम देखने वाले हैं, इसके बाद देखने वाले हैं property of an angle bisector of a triangle. Angle bisector क्या होता है? तो पहले तो प्रॉपर्टी यानी कि थ्योरम देखेंगे। थ्योरम क्या है? थ्योरम है the bisector of an angle of a triangle. जो angle bisector होता है वही divides the side opposite to the angle, वो डिवाइड करता है अपोजिट साइड को in the ratio of the remaining sides. उसका अपोजिट साइड को डिवाइड करने के बाद बना हुआ रेशो और रिमेनिंग साइड्स का रेशो वो इक्वल रहेगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। जैसे कि सपोज ये देखिए एक ट्रायंगल है, कौन सा ट्रायंगल है? सपोज ये ट्रायंगल है ए बी सी। कौन सा ट्रायंगल है? ट्रायंगल ए बी सी। तो यहाँ पर देखिए पहले तो ये एक angle bisector हुआ, ए डी क्या हुआ? Angle bisector. उसके बाद हमें क्या करना है, देखिए इसमें आपको ध्यान में रखना है angle bisector मतलब ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे। तो उसके बाद आपको ध्यान में रखना है यहाँ पर गिवन पार्ट क्या है और टू प्रूव वाला पार्ट क्या है। देखिए यहाँ पर गिवन पार्ट क्या है, angle the bisector of an angle of a triangle, मतलब जो बाइसेक्टर है divides the side opposite to the angle in the ratio of remaining two side. मतलब angle bisector होगा वहां पर, मतलब angle bisector कौन सा है? In triangle A B C angle bisector जो है A D is the bisector of, A D is the bisector of angle B A C. तो ये वाला पार्ट दिया गया है। क्या प्रूव क्या करना है? टू प्रूव, प्रूव क्या करना है हमें? हमें सिर्फ इतना ही प्रूव करना है कि the angle bisector of divides, divide करता है, क्या करता है? Side opposite to the angle. ये साइड अपोजिट है, बीसी अपोजिट साइड है, तो उसे डिवाइड किया बीडी और डीसी में in the ratio of remaining sides, यानी कि बीडी अपॉन डीसी का रेशियो जो है, बीडी अपॉन डीसी ये जो रेशियो है ये रिमेनिंग साइड के रेशियो के जितना होगा, मतलब BD upon DC is equal to A B upon AC is equal to A B upon A C. कुछ इस तरीके से आपको ये वाला पार्ट शो करना है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि ये हमें प्रूव करना है। तो उसके बाद हमें देखना है कंस्ट्रक्शन। क्या करना है हमें? कंस्ट्रक्शन करना है, क्यों कंस्ट्रक्शन के सिवा ये वाला थ्योरम प्रूव करना इम्पॉसिबल है। कंस्ट्रक्शन क्या करना है वो ध्यान में रखिए। कंस्ट्रक्शन करना है कि ये, ये जो साइड ए बी है इसे हम, हमें एक्सटेंड करना है कुछ इस तरीके से, इसे आगे बढ़ाना है ऊपर, और उसके बाद पॉइंट सी में से एक ऐसा रे हमें ड्रॉ करना है, जैसे कि क्या होगा कि जो ए डी है और ये सपोज ई होगा, सपोज यहाँ पर, तो ए डी और ई सी जो है पैरेलल हो जाएगी। हमें क्या करना है? एक्सटेंड करना है, extend, extend ray A, ray B A, okay, B A इस डायरेक्शन में एक्सटेंड किया तो बी ए होगा, ray B A and draw E C E parallel to A D as shown in figure. ये हमें एज शोन इन फिगर, ये वाला हमें कंस्ट्रक्शन हमें यहाँ पर परफॉर्म कर लेना है। तो अब देखिए अब क्या होगा। अब ये जो ट्रायंगल है ट्रायंगल बी ई सी, ये ट्रायंगल हमें कंसिडर करना है प्रूफ पार्ट में। क्या करना है, प्रूफ वाले पार्ट में क्या करना है, ये हमें ट्रायंगल कंसिडर करना है। प्रूफ वाले पार्ट में triangle B E C, in triangle B E C क्या दिया गया है वहां पर कंस्ट्रक्शन में देखिए, in triangle B E C, C E is parallel to A D या A D is parallel to C E, A D is parallel to C E. तो वहां पर बी पी टी यूज कर सकते हैं हम। तो बी पी टी यूज करने के बाद क्या हुआ, देखिए यहाँ ऐसा ट्रायंगल है कुछ इस प्रकार से। तो यहाँ पर ये वाला पार्ट पैरेलल है, ये दोनों पैरेलल है, तो इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो इक्वल आ जाएगा। ओके, तो कुछ इसी प्रकार हम क्या करेंगे, रेशो इक्वल ले लेंगे। अभी अभी हमने सीखा रेशो कौन सा इक्वल लेंगे, इन दोनों का रेशो और इन दोनों का रेशो। देखिए यानी कि बी ए या बी ए को हम ए बी कहेंगे, ए बी और A E, A B upon A E, A B upon A E is equal to A B upon A E is equal to, इसके बाद नीचे B D upon D C, B D upon D C, ये वाला पार्ट हमारा बन गया इक्वेशन वन। और इसे रीज़न क्या देंगे हम, रीज़न क्या लिखेंगे यहाँ पर, basic proportionality theorem. ओके, तो अब इतना हमें ध्यान में रखना है कि ये हमारा पहला इक्वेशन बन गया। अब जो प्रूव वाला पार्ट है हमारा, जो प्रूव करना है वो वाला पार्ट और ये वाला इक्वेशन, इन दोनों में क्या डिफरेंस है ये ध्यान में रखना है खाली। क्या डिफरेंस है इसमें, डिफरेंस सिर्फ इतना है कि ए बी की जगह पे बी डी आ गया यहाँ पर। देखिए A B upon A E, sorry A E की जगह पे क्या आना है, एक मिनट, यहाँ पर B D upon D C same है, B D upon D C देखिए सेम है, तो A B upon A C है, यहाँ पर A B upon A E है, यानी कि A B upon A C, A B upon A E, तो ए सी और ए ई अगर इक्वल शो कर दिया हमने तो हम उसे रिप्लेस कर सकते हैं। क्या करना है, देखिए यहाँ पर ये वाला इक्वेशन और ये वाला इक्वेशन, इन दोनों में डिफरेंस क्या है, सिर्फ और सिर्फ इतना डिफरेंस है कि A B upon A C की जगह पे यहाँ पर आया A B upon A E, तो ए ई की जगह पे क्या आना चाहिए, ए सी आना चाहिए। मतलब दोनों इक्वल शो करना है हमें। क्या करना है, दोनों इक्वल शो करना है। हम क्या करेंगे देखिए, अब यहाँ पर पैरेलल लाइंस और उनके एंगल्स की प्रॉपर्टीज यूज करेंगे। Class 9th में जो हमने पढ़ा था, पैरेलल लाइंस जो है A D and E C parallel है, A D and C E, A D is parallel to C E, okay. और इसमें एक ट्रांसवर्सल कंसिडर करेंगे हम, यहाँ पर क्या करेंगे, ट्रांसवर्सल कंसिडर करेंगे A C and A C is transversal, okay, A C is transversal, therefore ये जो एंगल बनेगा यहाँ पर, ये वाला और ये वाला एंगल क्या होगा, वो वो दोनों होंगे अल्टरनेट एंगल्स। कौन सा एंगल, एंगल ए, सॉरी, ये वाला जो एंगल है D A C, angle D A C is equal to angle A C E, angle A C E, ये दोनों इक्वल हो गए, is equal to X consider करेंगे और उसे रीजन देंगे अल्टरनेट एंगल्स। ओके, उसके बाद दूसरा वाला पेयर, दूसरा वाला पेयर जो है B A D, angle B A D is equal to angle D A C, D A C is equal to वो भी एक्स बनेगा, यानी कि यहाँ पर डी ए सी एक्स है तो ये भी एक्स आएगा। ये क्या हुआ, इसका रीजन क्या हुआ, यानी कि ए डी क्या है, angle bisector, because A D bisect करता है, किसे बाइसेक्ट करता है, A D bisect angle B A C. देखिए इस बी ए सी को इस ए डी ने बाइसेक्ट किया, ओके, तो इक्वल पार्ट बने, ये वाले दो एंगल इक्वल बने, इक्वल दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, बाइसेक्ट कर दिया, तो ये वाले दो पार्ट इक्वल है, ये एक्स है और ये भी एक्स आया, तो ये वाला भी क्या होगा, एक्स ही होगा। सिमिलरली एक और स्टेप यहाँ पर लिखना है हमें, ये दो इक्वेशन बन गए, इक्वेशन सेकेंड, इक्वेशन थर्ड, और यहाँ पर एक और इक्वेशन लिखना है। यहाँ पर लिखना है कि A D parallel to C E, A D is parallel to C E, and अब ट्रांसवर्सल चेंज करनी है, A E is transversal and A E is transversal. Okay, अब क्या करना है, ए ई ट्रांसवर्सल है तो ये वाला एंगल देखिए कुछ यहाँ पर, ये वाला एंगल और यहाँ पर ये वाला एंगल क्या करना है, इक्वल शो करना है करस्पॉन्डिंग एंगल से, वो दोनों, सॉरी यहाँ पर ये वाला एंगल, ये इधर का ये वाला एंगल और ये वाला एंगल करस्पॉन्डिंग, यानी कि angle B A D, angle B A D is equal to angle कौन सा है, A E C, angle A E C, वो भी क्या बनेगा, एक्स, यानी कि पूरे के पूरे एंगल क्या आएंगे, एक्स आएंगे। इसे कौन सा एंगल कहते हैं हम, ये वाला इक्वेशन हमारा बनेगा इक्वेशन फोर, इक्वेशन फोर, ये एंगल्स है करस्पॉन्डिंग एंगल्स, करस्पॉन्डिंग एंगल्स। तो ओके, कुछ इस प्रकार से हमें ये पूरे के पूरे इक्वेशन हमने लिख लिए। तो उससे आप ध्यान में रख सकते कि ये दोनों एंगल एक्स आ गए, ये भी दोनों एक्स है, ये दो पार्ट, उसके बाद ये भी एक्स आ गया, यानी कि ये दो एंगल जो है, ये दो एंगल वो कैसे है, वो दो कैसे है, इक्वल है। इक्वेशन टू थ्री एंड फोर के ऊपर से हम लिख सकते हैं, फ्रॉम इक्वेशन टू थ्री एंड फोर हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं angle A C E, angle A C E is equal to angle A E C, angle A E C. अब यहाँ पर एक बात समझ में लेना ज़रूरी है कि अगर सपोज ये वाला एक ट्रायंगल है और ये, ये एक एंगल और ये एक एंगल दोनों इक्वल आ गए, तो इसके अपोजिट साइड ये वाली और इसके अपोजिट साइड ये वाली, दोनों अपोजिट साइड्स कैसी होंगी, इक्वल होंगी। यानी कि इस एंगल की अपोजिट साइड कौन सी है, ये वाली ए ई, ए ई, is equal to क्या आएगा, इज इक्वल टू ये वाली दूसरी साइड कौन सी है, A C, A E equal to A C आ जाएगा इसके ऊपर से। तो A E equal to A C बना, ये वाला इक्वेशन फाइव बना हमारा। तो यहाँ पर देखिए इक्वेशन फर्स्ट जो है उसमें ये वाला इक्वेशन पुट करेंगे हम, इक्वेशन फाइव मतलब ए ई की जगह पे क्या पुट करेंगे, ए सी, मतलब from one and five, from one and five क्या करना है हमें, ए ई और ई सी इक्वल आ गए तो ए ई की जगह पे क्या लेना है, ई सी, ए सी लेना है, मतलब A B upon A C is equal to B D upon D C, that is उसे ही हम ऐसे लिख सकते हैं B D upon D C is equal to A B upon A C. कुछ इस तरीके से हमारा ये थ्योरम प्रूव हो गया, हेंस प्रूव्ड। बस ज़्यादा सोचने की बात नहीं है, कुछ इस तरीके से ये थ्योरम हमें प्रूव करना है। थोड़ा सा एक लंबा प्रोसेस है या कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आ गया होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, अगले वीडियो में हम फिर से एक बार देख लेंगे। तो ठीक है, अब तक के लिए इससे ऊपर का एक एग्जाम्पल देख लेंगे। इसके आगे एग्जाम्पल क्या है देखिए, एग्जाम्पल है in triangle P Q R segment R S bisect angle R. यहाँ पर भी एक एंगल बाइसेक्टर है, R S bisect angle R. If P R is equal to fifteen, P R दिया गया है फिफ्टीन, आर क्यू दिया गया है ट्वेंटी, आर क्यू है ट्वेंटी, पी एस है ट्वेल्व, हमें एस क्यू फाइंड आउट करना है। बी पी टी का एग्जाम्पल जैसा था सेम उसी टाइप का एग्जाम्पल है, लेकिन प्रॉपर्टी डिफरेंट है। क्या करना है, in triangle P Q R, in triangle P Q R, R S is the bisector of which angle, R S is the bisector of angle R, जो कि हमें दिया गया है। तो उससे होगा क्या, तो इन दोनों का रेशो, ये इन दोनों के रेशो के इक्वल हो जाएगा। मतलब किसका ratio, P S upon S Q, P S upon S Q is equal to P R upon Q R, P R upon R Q कह सकते हैं। ओके, इसे क्या कहेंगे, angle bisector theorem, angle bisector theorem. Okay, तो कुछ इतना ही ध्यान में रखना है। देयरफॉर वैल्यू पुट करेंगे, पी एस कितना है, पी एस है ट्वेल्व अपॉन एस क्यू कितना है मालूम नहीं, S Q as it is रख देंगे, is equal to P R कितना है फिफ्टीन है, अपॉन क्यू आर कितना है या आर क्यू, आर क्यू कितना है ट्वेंटी। अब इसे डिवाइड करेंगे, क्या करना है हमें, हमें करना है फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, सॉरी फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन एंड फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, मतलब क्या है twelve into four, cross multiplication करेंगे twelve into four is equal to S Q into three यानी थ्री इंटू एस क्यू। अब क्या करना है, एस क्यू की वैल्यू फाइंड आउट करना है, S Q as it is रख देंगे। अब यहाँ पर क्या है ट्वेल्व इंटू फोर forty eight. Three multiply में है, यहाँ पर आके डिवाइड में आ जाएगा, क्या आ जाएगा, डिवाइडेड बाय थ्री। अब क्या बना, थ्री वन ज़ा थ्री एंड थ्री सिक्स ज़ा एटीन। ये वैल्यू ऑफ एस क्यू क्या आई, सिक्सटीन। तो कुछ इस तरीके से ये वाला इक्वेशन हमें सॉल्व करना है, ठीक है। ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। क्या हुआ, ये इक्वेशन क्या बना, वैल्यू क्या आई एस क्यू की, value S Q is equal to sixteen. Answer क्या लिखेंगे, S Q is equal to sixteen. जैसा बीपीटी सॉल्व किया था कुछ वैसा ही हमें ये वाला थ्योरम सॉल्व करना है। सिर्फ थ्योरम, सिर्फ प्रॉपर्टी और डायग्राम डिफरेंट है, सॉल्व करने की मेथड पूरी की पूरी सेम है। तो दोनों थ्योरम आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। एक छोटी सी प्रॉपर्टी है, वो प्रॉपर्टी भी यहाँ पर हम समझ में लेंगे। Property of three parallel lines जो कि सिमिलर है बीपीटी बीपीटी से, उसे हम यहाँ पर समझ में लेंगे। थ्योरम क्या है, the ratio of intercepts made by a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of the corresponding intercepts made on any other transversal by the same parallel lines. देखिए तीन पैरेलल लाइन दी गई है, line L M and N. क्या दिया गया है, line L M and N क्या है, पैरेलल है। मतलब if line L is parallel to line M is parallel to line N, तीनों लाइन क्या है, पैरेलल है। ये प्रूफ आपको पूछा नहीं जाएगा एग्जाम में, उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ आपको ध्यान में रखना है, स्टेटमेंट ध्यान में रखना है कि क्या दिया गया होता है और क्या उससे हमें फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये तीन लाइन पैरेलल है। तो उसके बाद इंटरसेप्ट क्या है, ये वाला कंसेप्ट, इंटरसेप्ट क्या होता है, दो लाइन के बीच में, दो पैरेलल लाइन के बीच में जो सेगमेंट होता है उसे हम इंटरसेप्ट कहते हैं। ये देखिए ए बी, ए बी वाला ये जो सेगमेंट है ये इंटरसेप्ट है। उसके बाद दूसरा इंटरसेप्ट ये नीचे, उसके बाद ये वाला तीसरा इंटरसेप्ट और ये वाला चौथा इंटरसेप्ट। तो the ratio of the intercept made by the transversal is same is equal to the ratio of, ये देखिए the ratio of intercept made by made on a transversal by three parallel lines is equal to the ratio of the corresponding intercepts made by any other transversal by the same parallel line. ये पहली ट्रांसवर्सल, ये दूसरी ट्रांसवर्सल, पहली ट्रांसवर्सल पे ये पहला और ये दूसरा इंटरसेप्ट है, और दूसरी ट्रांसवर्सल पे ये पहला और ये दूसरा इंटरसेप्ट है। तो इन दोनों का रेशियो यानी कि A B upon B C, ये वाला पहला ratio A B upon B C, ये जो रेशियो है ये P Q upon Q R के जितना होगा, P Q upon Q R के जितना होगा। ये वाला हमारा थ्योरम कहलाएगा property of three parallel lines and their transversal. ये तो आपको एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन इसके ऊपर आपको क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है। कैसा क्वेश्चन होता है, एग्जाम्पल कैसा आता है इसके ऊपर वो हम देखेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से ये वाला जो एग्जाम्पल है प्रैक्टिस सेट का एग्जाम्पल है, जिसे हम देखेंगे कुछ इस तरीके से। ये तीन लाइंस पैरेलल है, कौन सी तीन लाइंस, ये देखिए ए बी ये एक लाइन है, और उसके बाद सी डी ये एक लाइन है, और उसके बाद ई एफ ये एक लाइन है। उसके बाद ये दो जो ट्रांसवर्सल है T one and T two, इसका यूज़ हमें करना है। यानी कि ये ट्रांसवर्सल होने के वजह से ये दोनों क्या हो गए, उसके इंटरसेप्ट हो गए, यानी कि ए सी एंड सी ई, ये पहली जोड़ी इंटरसेप्ट की। उसके बाद ये दोनों दूसरे इंटरसेप्ट दूसरी लाइन के ऊपर, दूसरे ट्रांसवर्सल के ऊपर। देयरफॉर पहले हम क्या लिखेंगे, पहले तो लाइन पैरेलल शो करेंगे, A B is parallel to C D, C D is parallel to F E या ई एफ। ओके, ये दिया गया पार्ट है, उसे गिवन लिख देंगे। उसके बाद ratio of intercept equal show करेंगे। Ratio of intercept, ratio of intercept यानी क्या, A C upon C E, A C upon C E is equal to B D upon D E, B D upon D E. Property of ratio of intercepts made by three parallel lines, property of three parallel lines, simply ऐसा लिख सकते हैं, property of three parallel lines. तो उसके बाद वैल्यू पुट करना है। वैल्यू क्या है, वैल्यू ऑफ ए सी क्या है 12, वैल्यू ऑफ सी ई क्या है X is equal to value of B D क्या है 8, एंड वैल्यू ऑफ डी एफ क्या है, सॉरी डी ई नहीं, यहाँ पर डी एफ आएगा, A B A C upon C E is equal to B D upon D F, तो यहाँ पर डी एफ हो जाएगा। डी एफ की वैल्यू क्या है 4, देयरफॉर twelve into four cross multiplication कर दिया, ट्वेल्व इंटू एक मिनट, ट्वेल्व इंटू फोर। तो सिंपली वैसा नहीं करने की वजह से हम क्या करेंगे, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, डिवाइड कर देंगे। उसके बाद क्रॉस मल्टी टू, ट्वेल्व वन ज़ा twelve is equal to x into two, तो टू मल्टीप्लाई है, इधर आकर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, twelve upon two is equal to x, तो कितनी है value six, x is equal to six. क्या फाइंड आउट करना था, find x and A E, A E भी फाइंड आउट करना है, तो एक्स फाइंड आउट कर लिया हमने। अब ए ई कैसे फाइंड आउट करना है, A E is equal to, A E is equal to क्या है, A C plus C E. Value of A C क्या है, ए सी है 12, सी ई कितना है एक्स है, उसे पुट करेंगे 12 plus value of x six, that is equal to 18। A E कितना आया 18। तो कुछ इस तरीके से हमें ये वाले क्वेश्चन फाइंड आउट करने हैं, सॉल्व करने हैं। तो आई होप ये पूरे के पूरे तीनों थ्योरम या जो प्रॉपर्टीज थी आपको समझ में आ गई होंगी, और उसके ऊपर जो एग्जाम्पल है वो भी आपको समझ में आ गए होंगे। और इसके ऊपर जो पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट हमारा बचा हुआ है वो हम अगले वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। यानी थोड़ा बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाता है, इसी वजह से मैंने अगले वीडियो के लिए बचा के रखा प्रैक्टिस सेट। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, आप प्रैक्टिस सेट के पूरे के पूरे रिमेनिंग एग्जाम्पल हम देख लेंगे। तब तक के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.